28 मार्च से बनने वाले दस मोस्ट इंपोटेंट करेंट अफेर के क्वेश्चन हालही में किसे केरल के सर्वच नागरिक पुरस्कार केरल ज्योती से सम्मानित किया गया है एम्टी वासुदेव नायर को हालही में यूने स्टेट का निधन हो गया वो कौन थे अभिनेता करनाटक राजे के चुनाव आयोग ने ट्रांस्जेडर समुदाय को पंजी करन के लिए प्रोसाहित करने के लिए किसे चाइनित किया गया मजमा जोगतिय को 33 सिनियर राष्टिय तलाबाजी चैंपियंशिप में महिलाओं के बेक्तिगत साबरे वर्ग में भवानिय देवी ने किसे हराकर स्वन पदक जीता है वी सन्नी अलक्का को जातिवाद और नसली अभेद भाव के खिलाब संगहर्ष कर रहे लोगों के साथ एक जूड़ता सप्ता कब से कब तक मनाया गया 21-27 मार्च अमरित भारत इस्टेशन योजना के तहत कितने रेलवे इस्टेशन को विस्वास्तरिय बनाने के लिए चुना गया है 12-25 अतरी स्टेशन को आलही में पर्धान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कहां 13.7 एक किलो मीटर लंबी वाइट फिल्ड टू क्रिश्णा राजपूरम मेट्रोल लाइन का उद घाटन किया गया बैंगलूरू करनाटक में आलही में भारतिय सेना ने किसके साथ पुर्विय छेत्र में वायू प्रहार नामक 96 गंटे का संयुकत अभ्यास किया वायू सेना आलही में विश्वरंग मंच दिवस कम मनाया गया 27 मार्च को हालही में नई दिल्ली में वायदिक विरासत पोर्टर का उद घाटन किसके द्वारा किया गया अमीत सागे द्वारा ठैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो जय हिन दोस्तो